नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिकी और आज के वीडियो में आपसे हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी बाइक की जो सेंसर है वो ख़राब हो जाए तो उससे आपको क्या-क्या नुकसान हो सकता है और कैसे जो आपको पता चले कि कौन सी बाइक की जो है सेंसर जो है ख़राब हो गई है और आपको क्या चेंज करवाना है। तो इस वीडियो में आपको पूरी सेंसर की जो है जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। तो चलिए बगैर देर के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Temperature sensor की। ये जो Temperature sensor है इसका काम क्या है? इसका काम जो है, आपकी बाइक अगर सुबह सुबह आप देखते होंगे तो पहले स्टार्ट नहीं होता था, तो नहीं स्टार्ट नहीं होने के कारण से आपको जो है यहाँ पर जो पहले चौक दिया जाता था, चौक करके आपको जो है बाइक को स्टार्ट करना होता था। बस इसी सिस्टम को जो है यहाँ पर हटाकर जो है आपको यहाँ पर Temperature sensor दे गया, दे दिया गया है। ये अगर ख़राब होगा तो आपको ठंड के मौसम में या ऐसे भी जो है आपको बाइक स्टार्ट होने में प्रॉब्लम करेगी। तो जब भी आपको बाइक स्टार्ट होने में प्रॉब्लम करे तो सब कुछ अगर आपने चेक कर लिया है, सब कुछ आपने करवा लिया ठीक, तब पर भी ठीक नहीं हो रहा है, तो एक बार जो है आप अपना Temperature sensor जो है उसे चेंज करवा के एक बार आप देख सकते हैं। यही मुख्य काम होता है Temperature sensor का। ये देखता है कि आपके इंजन में जो है जो टेम्परेचर है उसे मॉनिटर करना। इसीलिए जो है आपको ठंड के मौसम में बाइक आपकी फटाफट स्टार्ट हो जाती है, आपको किसी तरह का प्रॉब्लम ठंड के मौसम में नहीं होता। अगर होता है तो आप एक बार ज़रूर इसे सेंसर को चेंज करवा के आप देख लें, ठीक हो जाएगी आपकी बाइक। अब ये जो सेंसर देख रहे हैं ये एयर सेंसर है। इसका मुख्यतः काम है जो आपकी इंजन से जो प्रदूषण जो बाहर निकल रहा है उसे ये मॉनिटर करता है और ये भी चेक करता है कि आपकी जो बाइक से जो हवा बाहर निकल रही है उसमें कितना परसेंट जो है पेट्रोल की मात्रा बच रही है। मतलब कितना बार क्या होता है कि पूरी तरह से जो हमारा एयर और पेट्रोल का जो मिक्सर है पूरी तरह से जलता नहीं है इंजन में और जो है कुछ मात्रा जो है हवा के द्वारा वो बाहर निकल जाता है, उसे ही जो है वेस्ट होने से बचाता है। ये उसे ही जो है चेक करते रहता है, मॉनिटर करते रहता है कि क्या आपका जो फ्यूल है बाइक का वो वेस्ट तो नहीं हो रहा है। अगर वेस्ट होता है तो ये आपको जो है डायरेक्ट चेक इंजन लाइट में आपको ये शो कर देगा। अगर आपकी बाइक की जो है mileage कम दे रही है और सभी काम आप करवा के थक चुके हैं तो एक बार जो है आप ये एयर सेंसर को एक बार चेक ज़रूर करवा लें और चेक करके आप देखें कि आपकी बाइक की जो mileage है वो बढ़ती है या नहीं। ऐसे तो ये सेंसर नहीं है, लेकिन मैं आपको इसके बारे में बता देना चाहता हूँ कि अगर इसकी वायर गलती से निकल जाए या इसमें कार्बन लग जाए तो आपकी जो है बाइक स्टार्ट नहीं होगी। कैसे? क्लच से। जैसे आप क्लच दबा के बाइक को स्टार्ट करते थे तो स्टार्ट आपकी बाइक हो जाती थी, लेकिन अगर ये निकली हुई रहेगी या इसमें कार्बन लगा हुआ रहेगा तो आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी क्लच पकड़कर। जैसे ही आप क्लच पकड़ कर सेल्फ लेते थे तो आपकी बाइक स्टार्ट हो जाती थी। बस इसके कारण जो है आपकी बाइक का वो फंक्शन काम नहीं करेगा। अगर आपकी बाइक इस तरह से स्टार्ट नहीं होती है तो आप जो है इसे एक बार ठीक से अच्छी तरह से लगा लें या जो है इसका कार्बन हो तो उसे आप छोड़ा लें, नहीं तो फिर आपको जो है इसके अंदर का जो है एक किट आता है, उसे आपको चेंज करवाना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप आपके मन में अभी भी कोई डाउट है, कोई सवाल है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिए, उसका मैं रिप्लाई आपको कर दूंगा। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सीट बेल्ट लगाएं, हेलमेट पहने और सुरक्षित ड्राइव करें। Thank you very much.